नमस्कार, स्वागत है आपका news world india पर। मैं हूं आपके साथ विशाल मिश्रा। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। पहली खबर लखनऊ से है, जहां सीएम ने बाढ़ प्रभावित जिलों का दौरा किया, जिसमें गोरखपुर, संत कबीर नगर, बस्ती, अयोध्या, गोंडा और बाराबंकी का हवाई सर्वेक्षण कर जिलाधिकारियों को राहत कार्यों में तेजी लाने और बाढ़ राहत कार्यों की विस्तृत रिपोर्ट देने के निर्देश दिए हैं। अगली खबर बुलंदशहर से है, जहां ईदगाह रोड पर स्थित यशोदा अस्पताल में अनियमितताएं पाए जाने पर डीएम ने अस्पताल को सील कर दिया है। दरअसल अस्पताल अनधिकृत रूप से चल रहा था, जिसको लेकर के एक टीम गठित की गई थी, जिसमें मजिस्ट्रेट, क्षेत्राधिकारी सहित एसीएमओ शामिल थे। निरीक्षण के दौरान कई अनियमितताएं पाई गईं, जिसके बाद अस्पताल को सील कर दिया गया है। खबर देवरिया से है, जहां जमीन कब्जा करने का मामला सामने आया है, जहां सदर विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत खोराराम के रहने वाले उदयभान चौहान ने पुलिस को शिकायती पत्र देकर न्याय की मांग की है। दरअसल उन्होंने अपने बुआ की जमीन को छल और कपट से कब्जा करने वाले पर आरोप लगाते हुए कहा कि मेरे बुआ की जमीन को फर्जी तरीके से कब्जा किया गया है, जिसको लेकर के वो न्याय की गुहार लगा रहे हैं। अगली खबर उन्नाव से है, जहां सपा नेता और भूमाफिया सुरेश पाल की एक करोड़ से अधिक की संपत्ति को प्रशासन ने जब्त कर लिया है। दरअसल भूमाफिया सुरेश पाल लोगों को डरा धमका करके ये संपत्ति बनाई थी। अवैध रूप से बनाई गई कुल संपत्ति एक करोड़ दस लाख चालीस हजार की बताई जा रही है। खबर बदायूं से है, जहां जिला जज अनिल अग्रवाल की कोर्ट ने ऑनर किलिंग की घटना के मामले में चार लोगों को फांसी की सजा सुनाई है। दरअसल साल 2017 में हुए दोहरे हत्याकांड में जिला जज ने लड़की के पिता, मां और दो भाइयों को फांसी की सजा सुनाई है। बता दें कि 14 मई 2017 को लड़की के प्रेमी को घर बुलाकर के हत्या की गई थी, जिसके बचाव करने गई लड़की को भी परिवार ने मौत के घाट उतार दिया था। चारों आरोपियों को पुलिस ने कस्टडी में लेकर के जिला जेल भेज दिया है। अगली खबर श्रावस्ती से है, जहां सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश की गई है। दरअसल हिंदू घर के सामने गौवंश का मांस रखा गया, वहीं गौवंश का मांस मिलने से पूरे गांव में हड़कंप मच गया है। इसके बाद गांव के लोगों ने दस सौ छिहत्तर पर कॉल करके पुलिस को मामले की सूचना दी। मौके पर सीओ भारी संख्या में पुलिस बल लेकर पहुंचे। वहीं पुलिस और फॉरेंसिक टीम जांच पड़ताल में जुटी है। ये पूरा मामला मल्लीपुर थाना क्षेत्र के रोशनपुरवा गांव का बताया जा रहा है। खबर आगरा से है, जहां अग्निवीर भर्ती रैली के लिए आगरा आए जालौन के युवक की मौत हो गई। बता दें कि भर्ती से निकलकर घर वापस जा रहा था युवक, बस में चढ़ने के दौरान ही हाई टेंशन तार की चपेट में आ गया। दरअसल ये भर्ती आगरा के आनंद इंजीनियर कॉलेज सिकंदरा क्षेत्र में चल रही थी।
खबर बिजनौर से है, जहां सरकार की मंशा के तहत यूपी के हर जिलों में नशे के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है। दरअसल भोली भाली जनता और स्कूली बच्चों को ड्रग्स लेने, नशे की दवा, गोली, इंजेक्शन लेने की लत लगाने वाले, नशे की आदत डालने वाले ड्रग्स माफियाओं पर यह शिकंजा कसा जा रहा है। खबर लखनऊ से है, जहां एसटीएफ को बड़ी सफलता मिली है। टेट परीक्षा में पेपर आउट कराने वाला युवक गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि ये गिरोह पेपर आउट कराता था, जिसके बाद अभ्यर्थियों से मोटी रकम लेकर पेपर देता था। आरोपी हृदय कुमार को पॉलिटेक्निक चौराहे से गिरफ्तार किया गया है। उसके बाद पुलिस आगे की कार्रवाई करेगी। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए news world india.